कि वेलकम स्टो माडलटी और इस लेक्षर में हम जानेंगे स्प्लाइन के बारे में, दे़िए स्प्लाइन कमाण्ड का जो वो होता है SPL ENTER, और स्प्लाइन को हम क्यों यूज करते है उसके पहले हम जार लेते, स्प्लाइन होता क्या है तो स्प्लाइन एक freehand sketch होता है और इसको create कैसे करते हैं देखिए सबसे पहले आप spline command में आ जाईए spl enter करके और यहां पर मैं random कुछ भी बना देता हूं यह मेरा spline है और जैसे आप देख सकते हैं यह freehand sketch है और spline में कोई dimension नहीं होती है dimension less entity है अब spline को हम use किसलिए करते हैं एक example के तुरू समझते हैं जैसे आप देख सकते हैं यहां पर हमने broken out section view लिया हुआ है और इस case में हमने इस part को broke करके दिखाया है section दिखाया है इसका तो यहां पर यह जो entity आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो बन रही है यह spline के तुरू generate होती है यह फिर अगर आप shaft का end दिखाना चाहो जैसे कि यहां पर देख सकते हैं यह जो shaft का end होता है यह भी आप broken out section sorry यह भी आप spline के तुरू generate कर सकते हैं broken out section में आपको यहां पर भी देखने को मिल रहा होगा तो इस case में हम spline का use करते हैं अब spline कैसे create करेंगे इसके बारे में जा लेते हैं कमान में हमें सबसे पहले जाने देखिए spl enter करना है और fit और cv दो तरीकी की spline होते हैं इनके बारे में हम बता देते हैं अब यहां से मैंने कुछ इस तरीके से spline create कर लिया है यह हमारा fit है और अगर हमें cv create करना हो तो method में जाना है और यहां से cv को select करना है अब दोनों spline में difference क्या है यह समझ लेते हैं देखिए जो fit से मैंने create करा है यहां पी जो spline है इसमें flexibility बहुत जादा है जैसे आप देख सकते हैं तो मैं point की positions को देखू तो वहां से बहुत ज़्यदा flexible हो रही है बट cv के case में difference है यहां पर फ्लेक्सिबल नहीं है वो smooth जादा हो रही है जैसे माल लीजेगर मैं degree में जाकर करके यहां पर six update कर देता हूं और अब मैं दुबारा से बनाता हूं spline फिर से मैं command में गया है यहां पर degree मैंने nine update कर दिया है और अब मैं अगर इसको फिर से बनाता हूं कि तो कुछ इस तरीके से बन गया तो वह क्या है यहां पर जैसे जैसे आपने degree बढ़ाई है ना वैसे वैसे smoothness आपके बढ़ती चली जाएगी सीवी केस में यहां पर degree six था और यहां पर degree nine था अगर मैं degree one कर देता हूं तो उस केस में क्या होता है तो देखिए one की केस में क्या होगा आपकी smoothness रहेगी नहीं यह लाइन की तरह ही आपको दिखेगी ठीक है बट होगी एक spline ही जैसे आपको यहां पर दिख भी रहा है यह spline है अब मैं इसको degree three ही कर देता हूं माली जी यह दो spline है मेरे पास अब मुझे इसको change करना हुआ cv में और इसको fit में change करना हूं तो उसके लिए क्या तरीका है देखिए select करेंगे select करने के बाद यहां से cv में है और अगर आपको इसको fit करना है तो आप इसको select कर लीजिए यहां से select करेंगे और इसको fit कर दीजिए यह कुछ इस तरीके से हो जाएगी आपके इसको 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 स्प्लाइन में कंवर्ट करना पड़े तो सबसे पहले आप स्प्लाइन में चले जाए और यहां से हमारे पास object है select कर लीजिए उसको रेंटर कर दीजिए स्प्लाइन में change हो जाएगा अच्छा दिहान यह रखना कि जो आपकी स्प्लाइन है वह सीमी में होनी चाहिए अगर fit में भी तो वह object को change करने में काफी problem आपको फिस करनी पड़ेगी अब मैं एक बार आपको soft का end create करके दिखा देता हूं यहां पर मैं किलिक कर देता हूं यह मैंने length ले लिया यहां फिर सबको सबसे पहले select करके delete कर देता है मैंने यहां से एक लाइन ठीक इसके बैरल बना लेते हैं यहां फिर हमने इसको क्या कर दिए हैं यहां से ठटी कर दिया हूं कि लीट कर देता है एक्सिविलीटी रहे तो annotate में जाके मैं यहां पर सेंटर लाइन ले ले लेता हूं स्प्लाइन में चले जाते हैं और तो मुट को अफ कर दीजिए method आप रखे यहां पर fit पहले अंदर की तरफ बनाएंगे हम फिर इस तरीके से भार की तरफ एंटर दवा देंगे दुबारा से नियुकराना आपको बिल्गुल बेंसे लेना है यहां से और इस तरीके से सेms हम यहां करेंगे अब हमें देखें, यह वाला जो फिर से हो बार के दर्फ चाहिए, तो यहां से हम इसको अंदर के दर बनाएंगे इस तरीके से और अब इस तरीके से, सेम हम इस तरीके से काम करेंगे, यहां imagine इंटरसेक्शन में यह हमारी जो शाफ्ट एंड हो रेडी हो चुका है और अगर मा लीजे मैंने यहां पर श्लोट बना देगे रेंडम इस तरीके से स्प्लाइन वाले लेता हो तो यहां पर हम स्प्लाइन ले लेंगे इस तरीके से इसको किरियेट फिर लेंगे अब यहां पर हैज लगातेंगे एच एंटर करेंगे हैज का पेटरन हमारे यह है स्क्रीन हम कर देंगे और चोटा और यहां से स्को के कर देंगे यह देखिए ब्रोकन आउट सेक्षन भी लगा बस उपर वाले पोर्शन को आपको ट्रिम करना पड़ेगा सेम हमें यहां पर लगाना है तो हैज में हम चले जाएंगे और एक यहां पर और एक यह एच लगा तो यह देखे स्प्लाइन किसने यूज होती फ्री एंड स्केच होता है तो basically shaft end आपको create करना हो और broken out section अगर आपको दिखाना हो तो उस case में हम spline गई use करेंगे